इंसेस्ट क्या है? बहुत आग्रह करने पर मैं वीडियो बना रही हूँ कि इंसेस्ट की फैंटेसी या इंसेस्ट की फीलिंग्स आना, इंसेस्ट एक्चुअली होता क्या है और क्या इस तरह की वीडियोस आप देखते हैं? देखते हैं तो क्या इसको करने का मन करता है? क्या ये सही है, गलत है? नमस्कार, मैं हूँ Dr. Neha Mehta, मैं एक सेक्स काउंसलर हूँ और पिछले काफ़ी सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ। अपनी हर वीडियो के माध्यम से मेरी कोशिश है कि मैं सेक्स से जुड़ी सही जानकारी पहुँचा पाऊँ और इसलिए मैंने बनाया है अपना नया channel that is Loveology Seekho। तो इस पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और अगर आप इंसेस्ट की फैंटेसी रखते हैं या आपका कोई फ्रेंड देखता है या आपका पार्टनर करता है तो इस वीडियो को अंत तक देखेंगे ताकि हम जान पाएँ कि किन किन चीज़ों का हमने ध्यान रखना है। बने रहें और जुड़े रहें। तो चलिए मैं बात कर रही थी इंसेस्ट। इंसेस्ट एक ऐसा सेक्सुअल एक्टिविटी है जिसके अंदर आप अपनी फैमिली, जिनकी आपस में शादी नहीं हो सकती है, फैमिली के ही कुछ मेंबर्स के साथ आपका सेक्स करने का मन करे या आप उनके साथ करें। ये एक ऐसी फैंटेसी है जो यूजुअली हम अपने से बड़े या कोई बहुत ज़्यादा सेंशुअल हमें दिखता है, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखता है, तो उससे रिलेटेड ऐसी फीलिंग्स एक एज के बाद सबको आती हैं जो कि कम्प्लीटली जेन्युइन है। जैसे बारह तेरह साल में आपको किसी एक्टर या एक्ट्रेसेस को देख के मन करे उनके साथ करने का, या फिर कोई अंकल, आंट, कोई भाई, this can happen with everyone. But अगर ये फैंटेसी इतनी बढ़ जाए कि आप उसे कंट्रोल ना कर पाएँ और आप एग्जैक्टली वैसा कुछ करने लगें या उन्हें टच करने लगें या जानबूझ के छूने लगें या फिर आपको एग्जैक्टली आप कंट्रोल ना कर पाएँ और ऐसा कुछ हो जाए, या आप एक्चुअली मूवीज़ ऐसी देख रहे हैं या ऐसी पिक्चर्स देख रहे हैं, पॉर्न ऐसी देख रहे हैं, स्टोरीज ऐसी पढ़ रहे हैं जिसके अंदर भाभी, ननद, बहन की साली, समथिंग लाइक that, इस तरह की अगर आप देख रहे हैं तो आपको इंसेस्ट फैंटेसी हो सकती है। सबसे पहली चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि अगर आपको ऐसी पर्टिकुलर चीज़ें पसंद भी आ रही हैं तो उससे कुछ समय के लिए दूरी मेंटेन रखें, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें अगर हमारे दिमाग में घूमती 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 रहती हैं और उसके अलावा हम कुछ और नहीं सोच पाते तो वो अल्टीमेटली हमें करने पे मजबूर कर देती हैं। जितना हम इसके थॉट से दूर रहेंगे उतना ही बेटर महसूस करेंगे और उतनी ही चीज़ें बेटर होंगी। लेकिन अगर वो हमारे दिमाग में आसपास गूंजता ही रहेगा तो वो एग्जैक्टली होने की या उसके दिमाग में घर करने की संभावना बढ़ जाएगी। एक तरह का ये एक असभ्य सेक्स है, मतलब इसे हम नॉर्मल सेक्स कैटेगरीज में नहीं डालते, बट इस तरह का अट्रैक्शन आम तौर पर हर बच्चे को हो जाता है। या फिर आप अपनी पार्टनर से सेटिस्फाइड नहीं हैं और आपको ऐसा लगता है कि भाभी मुझसे बहुत अच्छे से बात करती हैं, तो अल्टीमेटली आपका अट्रैक्शन उनकी तरफ से हो जाएगा। लेकिन ये आपके दिल और दिमाग को काबू करे, that is not right. पहले के ज़माने पे आपस में फैमिली में, मतलब कॉन्सेजनिटी में सेक्स करना या फिर बच्चे के लिए आपस में मेट कराना, इन ब्रीडिंग जिसे हम कह सकते हैं, वैसा होता था। बट एक्चुअली ये सब कंसेंटेबल होना चाहिए। बिना कंसेंट के या बिना एक दूसरे से बात करे, this is absolutely wrong. और अगर आप ऐसी कोई फैंटेसी रखते भी हैं तो प्लीज़ कोशिश करें कि उसे अपने तक ही सीमित रखें और you have a partner, उसके साथ इसे पूरा करने की कोशिश करें। अगर फिर भी आप इन थॉट से निकल नहीं पा रहे हैं और निकलना चाहते हैं तो psychosexual therapy is the only way, जिसके लिए आपको एक थेरेपिस्ट, एक साइकोलॉजिस्ट के पास जाना होगा, is the only way to get out of it. बहुत लोग एक्चुअली किसी को ऐसा करता हुआ देख लेते हैं या कोई स्टोरी पढ़ते हैं तो उसको इमेजिन ज़्यादा कर लेते हैं, या उसी तरह की बार बार पॉर्न देखने की वजह से भी वो सबकॉन्शियसली फिट हो जाता है, तो उसे निकालने के लिए थेरेपीज काम करती हैं। तो आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके बहुत से डाउट्स को क्लियर कर पाई है। अगर आप मुझसे ये क्वेश्चन पूछते हैं कि करना चाहिए या नहीं, आपका इंडिविजुअल चॉइस है, लेकिन नॉर्मलिसी में रिश्तों को तर्क पे लाके स्पेशली इंडियन कल्चर में समथिंग डिफ़िकल्ट। हाँ, लेकिन अगर आप इन चीज़ों में नहीं मानते हैं, दूसरा पार्टनर भी नहीं मानता है, तो ये आपका पर्सनल चॉइस हो सकता है। सेफ्टी का आपने सबसे ज़्यादा ध्यान यहाँ रखना होगा। Use a good condom and then you can go for it. So अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। लवॉलॉजी मेरा बहुत दिल के करीब चैनल है, तो इस पर बहुत सारा प्यार दें। अ, बने रहें, जुड़े रहें। Instagram, फेसबुक पे मुझे कनेक्ट कर सकते हैं, doctor Neha official. Subscribe, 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 share this video to more and more people. और Dr. Neha Mehta हमारा मेन चैनल है, आपको पता है, उस पर वीडियोज़ आती रहेंगी। इस पर प्यार देना नहीं भूलना है।